Hello friends, welcome to Varsha's kitchen. आज मैं लेके आई हूँ shadiyonwalamatarpaneer की recipe. तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो इसके लिए 300 ग्राम मैंने फ्रोज़न मटर को धो के ले लिया है और 400 ग्राम लिया है पनीर, जिसको मैंने इस तरह से काट लिया है। अब ग्रेवी के लिए तीन बड़े साइज़ के टमाटर, जिसको मैंने रफली काट लिया, इसका पेस्ट बनाएँगे। और 20 कलियाँ ली हैं मैंने काजू की, जिसे गर्म पानी में भिगो दिया है। तो दो घंटे करीब भिगोया है। और तीन बड़े साइज़ के प्याज, डेढ़ इंच अदरक, बीस कलियाँ लहसुन की, तो तीनों का अलग अलग पेस्ट बनाकर मैंने तैयार कर लिया। पनीर को फ्राई करेंगे तो एक पैन रख लिया है गैस पे, एक चम्मच तेल डालकर उसे पैन में अच्छे से फैला देंगे, जिससे पनीर अच्छे से फ्राई हो सकेगा। तो अब पनीर जो काट के रखा है पूरे पैन में इसको हम फ्राई करने के लिए लगा देते हैं। तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैंने पूरा पनीर सिकने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जिससे पनीर हमारा फ्राई होने के बाद सॉफ्ट रहेगा। और अलट पलट कर पनीर को मैंने फ्राई कर लिया। तो बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब ग्रेवी के लिए एक कढ़ाई में डेढ़ बड़े चम्मच सरसों के तेल डाल लेते हैं। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होते ही एक तेज़पत्ता डाल देंगे, एक टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, तीन लौंग डालेंगे, चार पांच दाने काली मिर्च के और आधा चम्मच जीरा। तो इन्हें हम भून लेते हैं। अब जो मैंने प्याज का पेस्ट बना के रखा है, पूरे प्याज के पेस्ट को कढ़ाई में डाल देंगे और बराबर चलाते हुए दो से तीन मिनट प्याज के पेस्ट को हम भून लेंगे। तो देखिए प्याज हमारा मैंने भून लिया है, तेल रिलीज करने लगा है। अब जो मैंने काजू का पेस्ट बना के रखा है उस पेस्ट को भी कढ़ाई में डाल देंगे। तो प्याज के साथ मिक्स करते हुए काजू के पेस्ट को भी हम भून लेंगे। तो बराबर चलाते रहें, वरना काजू हमारे कढ़ाई में चिपक सकते हैं। तो देखिए काजू को भी प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लिया है और जो तेल अच्छे से निकलने लगा है इसमें से। अब इसमें एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसालों को मिक्स करके ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और जो हमने टमाटर का प्यूरी बना के रखी है उसे हम डाल लेते हैं। तो मसाले अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसे मैंने अच्छे से भून लिया है और बहुत ही बढ़िया सब्जी बनेगी। अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे, तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। नमक को भी ग्रेवी के साथ, मसाले के साथ अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से अगर आप matar paneer बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनके तैयार होगी। तो मसाला देखिए अच्छे से भुन गया है और कढ़ाई में देखिए किनारों में तेल छोड़ने लगा है। अब लास्ट में दो चम्मच घर की फ्रेश दही डालेंगे और दही को भी ग्रेवी के साथ, मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए भूनेंगे और बराबर चलाते रहेंगे, वरना हमारा दही है फट सकता है। तो दही भी मैंने भून लिया है। अब इसमें दो चम्मच डालेंगे घर के दूध की फ्रेश मलाई, तो जिससे हमारा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो मलाई को भी अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करते हुए एक मिनट करीब भून लेते हैं। तो मसाला हमारा भुन गया है अच्छे से तैयार है। अब लास्ट में एक चम्मच कसूरी मेथी डालकर भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए कुछ सेकंड इसको भून लेंगे। तो मसाला हमारा भुन के तैयार है। अब जो मैंने फ्रोज़न मटर ली थी, सारी मटर को इसमें डाल लेते हैं कढ़ाई में। मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसे ढककर छः से सात मिनट पकने देंगे, जब तक कि मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो छः से सात मिनट बाद इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए मटर हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, बहुत ही बढ़िया हमारी ग्रेवी बनके तैयार हुई है। अब जो मैंने पनीर फ्राई करके रखा है, पूरे पनीर को हम इस कढ़ाई में डाल देते हैं और पनीर को डालकर मसाले के साथ अच्छे से इसको एक बार मिक्स करेंगे। तो देखिए अभी से देखने में कितनी टेस्टी हमारी सब्ज़ी लग रही है। तो इससे मैंने मिक्स कर लिया है, आधा लीटर करीब इसमें पानी डाल लेंगे। पानी डालकर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो पानी थोड़ा कम लग रहा है, आधा गिलास पानी और डाल लेते हैं। फिर से अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे और मिक्स करके ढककर सात से आठ मिनट इसे पका लेंगे। सात से आठ मिनट बाद matar paneer ki sabzi को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए वाह, कितनी अच्छी सब्ज़ी देखने में लग रही है। अब इसमें लास्ट में आधा चम्मच kitchen king masala डालेंगे। आपके पास kitchen king masala नहीं है तो गरम मसाला डाल सकते हैं और हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया matar paneer ki sabzi बनके तैयार हुई है।
अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। रोटी, पूरी, पराठे किसी के साथ भी खाइए। Thank you for.